So hey my friends welcome. So देखिए सेकंड वीडियो जिसमें हम english सीख रहे हैं UPSC के लिए, तो आपको पता है अगर इंटरेस्टेड है तभी देखना, वरना फालतू वक्त बिल्कुल बर्बाद नहीं करना। और मैं आपको वही english सिखा रहा हूँ जो रियल लाइफ में इस्तेमाल होती है। उसका एग्जाम्पल देते हुए मैं समझाऊंगा कि ये english कहाँ इस्तेमाल हुई जो आज हम सीखने वाले, जो हमारा आज लेक्चर है। मैं आपको बता देता हूँ पहले। देखिए ये है हमारा जो द हिंदू न्यूज़पेपर आज का, वो है तीस मार्च का। ये अनाउंसेस यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है। ये आज हम सीखेंगे तो किस तरीके से ये फर्स्ट फॉर्म जो है ओके वर्ब का वो इस्तेमाल हो रहा है। यहाँ पे देखिए कांग्रेस अक्यूजेस, यानी कांग्रेस अक्यूजेस यानी कांग्रेस इल्ज़ाम लगाता है बीजेपी पर। इस तरीके से जो english है वो यहाँ पर इस्तेमाल हुई। उसके बाद है okay opposition parties in UP raise question, okay raise questions, okay यानी रेज यहाँ पे क्यों इस्तेमाल हुआ है वो वाली चीज़ देखेंगे हम। और बहुत ही आसान अंदाज में बताऊंगा आपको, बाद में ये पेपर देखना है और खुद ही मुझे बताना है कि आपको कितनी english समझ में आई है। तो हम वीडियो को डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं। ये पेपर आप बाद में वीडियो इन होने के बाद या अगर आपके पास है तभी भी आप इसे रेफरेंस के तौर पर वीडियो खत्म होने के बाद देखना, तब आपको सारी जो हेडिंग्स है वो समझ में आ जाएंगे। और ज़्यादातर हेडिंग्स इसी फॉर्म में होती है जिसे हम सिंपल प्रेजेंट टेंस कहते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है और मैं इसे अपने अंदाज में पढ़ाऊंगा, मतलब जो UPSC लेवल की english होती है वो अंदाज में हम पढ़ रहे हैं ताकि आपको आइडिया आ जाए, मतलब एक तरह का कॉन्फिडेंस हो जाए, जो हमारा मकसद है वो वाली चीज़ें। तो हम देख रहे हैं आज सिंपल प्रेजेंट टेंस। ओके, तो टेंस क्या चीज़ है इसे भूल जाइए, क्या है, वक्त बताता है, एक्शन, हमें इससे कोई लेन देन नहीं, खाली हमें इसका इस्तेमाल करना सीखना है। तो अगर आपको जब भी क्या बोलना है, जब समझिए आपको कोई पूछता है कि आप क्या कर रहे हो, तो आप क्या बोलोगे? ओके दो सेकंड, मुझे कलर पेन का कलर चेंज कर देता हूँ मैं, ऐसा लग रहा है कि वो दिखाई नहीं देगा आपको। ओके सो कभी भी देखिए आपको जब डेली वर्क बताना, जैसे आप जो भी अभी करते हो, पढ़ाई करते हो वगैरह, अगर फैक्चुअल चीज़ें बताना, जैसे सन कहाँ से निकलता है, ईस्ट से निकलता है या वेस्ट से निकलता है, ओके वो वाली चीज़ बताना है तो आप सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही बताओगे। और आपकी जो डेली हैबिट्स होती है ये वाली चीज़ें भी आप क्या में बताओगे, इसी में बताएंगे। और ये बिल्कुल याद रखने की ज़रूरत है ही नहीं। ओके मैं इस तरीके से कहीं नहीं पढ़ाता हूँ, जहाँ भी मेरे ट्यूशन चलते हैं, जहाँ भी मैं पढ़ाता हूँ, ये सारी चीज़ें मैं बताता ही नहीं हूँ, क्योंकि ये ज़रूरत ही नहीं ना याद करने की कि ये कहाँ इस्तेमाल होता है, वो कहाँ इस्तेमाल होता है। इसे मैं मेरे अंदाज में पढ़ाता हूँ। देखिए हमने कल के वीडियो में क्या देखे थे, हमने देखे थे सब्जेक्ट देखे थे। क्या क्या देखे थे हमने सब्जेक्ट? आई पढ़े थे, यू पढ़े थे, वी पढ़े थे, और क्या पढ़े थे, दे, और एक से ज़्यादा नाम। अब कभी भी याद रखना है वन, वन प्लस नहीं, यानी एक से ज़्यादा नाम। अब कभी भी आपको ये चीज़ नजर आएगी तो इसके साथ हमेशा वो आपका फर्स्ट फॉर्म लगाना। अब ये क्या चीज़ है वो भी बताता हूँ मैं। और इसके अलावा हमने सब्जेक्ट पढ़े थे, ही पढ़े थे हमने, शी पढ़े थे, और कोई भी एक नाम पढ़े थे। अब एक नाम कुछ भी हो सकता है, जैसे वहाँ पे कांग्रेस पढ़े हमने, कांग्रेस अक्यूजेस बीजेपी, इस तरीके से हमने पढ़े थे। तो वो वाली चीज़ें, एक नाम यानी कांग्रेस का हो सकता है, किसी का भी, किसी इंसान का हो सकता है, India, Pakistan, Bangladesh, America, okay, London वगैरह कुछ भी हो सकता है। ओके, हमें ज़रूरी नहीं कि कोई नाम इंसान का ही हो, कोई भी चीज़ का हो सकता है। तो इसके साथ हमेशा वर्ब की फाइव फॉर्म, फिफ्थ फॉर्म लगाना है। अब ये वर्ब वन और फिफ्थ क्या है मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, थोड़ा सिंपल सा।
और अगर आपको वीडियो मतलब इंटरेस्टेड है तभी देखना कि खामखा रिटेंशन खराब नहीं करना। ये देखिए we one लिख रहे हैं हम यहाँ पे वी फाइव वी वन क्या है कि हम इसे बोल रहे हैं वर्ब वन और वी फाइव क्या है? वर्ब फाइव यानी जिसे हम ई एस या फिर एस बोलते हैं। ये वाली चीज़ आपको ये जो मतलब पढ़ाई जाती है अकेडमिक लेवल पे कहीं भी तो हमें वैसा याद नहीं रखना है, जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे याद रखिए, आपको English आसानी से समझ में आ जाएगी। सो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा गो और ये हो गया गोज यहाँ पे लिखा मैंने कम और ये हो गया कम्स ओके अब मैं यहाँ लिख रहा हूँ अनाउंस और यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा फिर अनाउंसेस यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं अक्यूज और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ अक्यूजेस ओके सो ये बारे हमारे फॉर्म से हम यहाँ पे छोटे से सिंपल भी लेते हैं स्लीप तो इसका क्या हो जाएगा फिर फॉर्म स्लिप्स हो जाएगा। अभी हमने क्या हमारे रूल्स लगाए हैं, मैं अभी आपको बता देता हूँ कि हमारा रूल्स है, कभी भी अगर ये सब्जेक्ट रहे तो हमें क्या लगाना है वर्ब वन यानी ये वाला वर्ब वन लगाना है। और कभी भी हमने ही शी और एक नाम कभी इस्तेमाल कर लिया जो एक चीज़ को बताता है तो हमें हमेशा उसके साथ वर्ब फाइव लगाना है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एग्जाम्पल लेके हम समझते हैं। सो देखिए मुझे बोलना है कि मैं जाता हूँ तो मैं क्या करूँगा, आई गो बोलूँगा। मुझे बोलना है कि वो जाता है तो मुझे बोलना पड़ेगा ही गोज। वो जाती है तो मैं क्या बोलूँगा, she goes बोलना पड़ेगा। सबके मायने है जाता जाता जाता, लेकिन English लोगों का क्या होता है कि गो की जगह वो गोज बोल लेते हैं ही और शी के लिए और कोई एक नाम के भी लिए। अब मुझे बोलना है कि हम अनाउंस करते हैं तो मैं कैसा बोलूंगा, we announce, okay ऐसा बोल दूंगा मैं। अब मुझे बोलना है कि गवर्नमेंट अनाउंस करती है, क्योंकि हम गवर्नमेंट को एक मान रहे हैं, कि इंडियन गवर्नमेंट को मान रहे हैं। सो मैं मैं यहाँ करूंगा वो फाइव लूंगा, यानी कौन सा वाला फॉर्म ये, ओके सॉरी अनाउंसेस, गवर्नमेंट अनाउंसेस यानी गवर्नमेंट ऐलान करती है। ओके अब मुझे बोलना है कि वो ऐलान करती है तो मैं क्या बोलूंगा, she announces, वो ऐलान करती है। तो अब आप एक चीज़ यहाँ पे गौर कीजिए, यहाँ पे कौन सी चीज़ यहाँ पे बार बार हो रही है, हम जो भी पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे ना एक अगर हम हिंदी में बोले तो कैसे जुमले आएंगे यहाँ पे, ता ते और ये ती वाली, ओके ऐसे वाले जुमले। जो भी काम आप डेली वर्क में करते हैं वैसे अब ज़रूरी नहीं कि आप क्या गवर्नमेंट थोड़ी ना हर चीज़ अनाउंस ही करते बैठेगी, तो वो डेली वर्क में थोड़ी आएगा ना फैक्ट में आएगा ना कहीं में भी आएगा। ओके शायद आ जाएगा फैक्ट में, लेकिन ज़रूरी नहीं वैसा याद नहीं रखना आपको। ये ये वाला कॉन्सेप्ट भी आप याद रख सकते हैं कि जिसमें भी ताती ती वाला कॉन्सेप्ट आ रहा है उसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब देखिए हम थोड़ा वीडियो को और आगे बढ़ाते हैं और मैं बताता हूँ आपको कि हमने क्या क्या पढ़े। मैंने आपको सब में पहले बताया, कभी भी अगर से आई आ गया, यू आ गया, वी आ गया, दे आ गया और एक से ज़्यादा नाम आ गए, ओके एक से ज़्यादा नाम आ गए तो हमेशा में वो अब वन लगाना है। ओके और अगर से हमने ही बोल दिए, शी बोल दिए और एक नाम कोई भी हो सकता है उसके साथ हमेशा वो फाइव लगेगा। और इसके मायने क्या होने वाले हैं, वो वाला ता ते ती वाले, जैसे मैं करता हूँ वो करती है, वो करता है, मैं सोता हूँ वो सोती है, वो लिखती है, वो पढ़ती है, मैं पढ़ता हूँ, इस तरीके के सारे जुमले। अब मसला ये है कि अब इसे हमें नेगेटिव बनाना। अभी तक हमने क्या वाले देखे थे, पॉजिटिव वाले ही जुमले थे पूरे। अब मुझे इसे नेगेटिव बनाना है तो मैं कैसे बनाऊंगा, देखिए हम यहाँ पे पहले करते हैं यहाँ पे पॉजिटिव वाले जुमले थे हमारे अभी के, और हम पढ़ रहे हैं अभी नेगेटिव वाले, और फिर उसके बाद हम क्वेश्चन मार्क वाले देखेंगे, साथ में ही देख लेंगे सब। सो हमने पढ़े हैं कोई भी सब्जेक्ट के साथ क्या आएगा, या तो वर्ब वन आने वाला है या वर्ब फाइव आने वाला है, दोनों में से एक। अब यहाँ पे थोड़ा सा मसला है, देखिए जहाँ पे भी ही, शी या कोई एक चीज़ नज़र आ गई आपको गलती से भी, तो उसके साथ हमेशा डज नॉट का इस्तेमाल करना है। हमने कल पढ़े थे कि नॉट का इस्तेमाल करें, लेकिन ये थोड़ा एक्सेप्शन है कि एक वर्ब आएगा, वर्ब वन या वर्ब फाइव नजर आए तो उसको डजन बनाना है। और उसी के प्रकार जो भी अगर बाकी के हमारे जो सब्जेक्ट बचे हैं दे और ये वन प्लस नेम यानी एक से ज़्यादा नाम, तो उसके साथ हमेशा डोंट लगाना है। डजन का फुल फॉर्म क्या होता है, ये कॉन्ट्रैक्शन है वैसे, डज नॉट होता है, और डोंट का क्या होता है, डू नॉट होता है। और यहाँ पे ध्यान देना है कि कभी भी अगर आपको कोई जैसे डू लगाना है यहाँ पे और यहाँ पे एक डज आ जाएगा जब क्वेश्चन पूछ रहे हैं, किन के साथ आएगा, जो भी ये चीज़ नजर आ रही है डोंट के साथ, और डज किसके साथ आएगा, ये वाले के साथ। तो इसे हम जुमले में समझ लेते हो कि मतलब किस तरीके से इस्तेमाल करना है। सो देखिए अब मुझे बोलना है, हम थोड़ा स्पेशल जुमला ले लेते हैं कि क्या गवर्नमेंट अनाउंस करती है पीएम योजना ले लेते हैं हम। ओके, सो अब मैं कैसे लूँगा, यहाँ पे मैं डू नहीं लूँगा, यहाँ पे मैं डज लूँगा, क्योंकि गवर्नमेंट एक मान रहा हूँ मैं, डज। अब यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट क्या है, गवर्नमेंट, डज गवर्नमेंट। अब यहाँ पे मैं क्या बोलूँगा, अनाउंस लूंगा। ओके, डज गवर्नमेंट अनाउंस। ओके, अब मैं यहाँ पे मैं पीएम योजना ले ले रहा हूँ सिर्फ। ओके, पीएम योजना। आप इसे कैसे याद रखने का, अब इसका आंसर आप दो तरीके से दे सकते हैं, या तो आप हाँ में दोगे हाँ गवर्नमेंट अनाउंस करती है, या फिर नहीं। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं यस बोलना है आपकी मर्जी, यस। तो आप मुझे बोलना है कि गवर्नमेंट अनाउंस करती है, मैं यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में ले रहा हूँ गवर्नमेंट अनाउंसेस ओके पीएम योजना, कि मैं बोल रहा हूँ कि हाँ गवर्नमेंट क्या करती है, अनाउंस करती है पीएम योजना। अब मुझे बोलना है कि नहीं गवर्नमेंट अनाउंस नहीं करती है पीएम योजना, तो मैं ऐसे कैसे बोलूँगा, देखिए मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे नो गवर्नमेंट, अब यहाँ पे डोंट नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा डजंट, गवर्नमेंट डजंट अनाउंस आएगा अब यहाँ पे कि गवर्नमेंट डजंट अनाउंस, फिर क्या आ जाएगा यहाँ पे पीएम योजना। ये मैं चुप ऐसी दिल से बना रहा हूँ, ये वाले जुमले हैं ऐसे वाले। सो ये वाली चीज़ थी देखिए। ओके, और कोई अगर से समझ में नहीं आ रहा है बोर्ड पे ऐसा कुछ पेन का कलर, तो आप कमेंट कर सकते हैं ताकि आइंदा से हम क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे ये सारी चीज़ें। ओके, तो हमने क्या पढ़ा सब में पहले, जब भी आपको कोई पॉजिटिव जुमला बोलना है तो उसका फॉर्मूला क्या होने वाला है, सब्जेक्ट, फिर होगा वर्ब वन आएगा या फिर वर्ब फाइव आएगा, इतनी चीज़ याद रखना है। नेगेटिव के लिए क्या करना है, सब्जेक्ट तो आने ही वाला है हमारा हर जगह, उसके बाद क्या आने वाला है, या तो डजेंट आएगा या फिर क्या आने वाला है, डोंट आने वाला है। उसके बाद हमेशा क्या रहेगा, वर्ब वन रहेगा। फिर हमने क्वेश्चन मार्क देगा, या तो पहले क्या आएगा, डज आएगा या फिर क्या आएगा, डू आएगा, और उसके बाद कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हैं आप, और वहां पे उसके बाद भी क्या आएगा, वर्ब वन आएगा। खाली याद रखना वर्ब वन और वर्ब फाइव का कॉन्सेप्ट सिर्फ पॉजिटिव सेंटेंस में, बाकी तो सब में वर्ब वन ही आने वाला है। ओके, अब हम पूरे जुमले एक साथ देख लेते हैं ताकि आपको सारी चीज़ें आसानी से मतलब समझ में ही आ जाए। ओके, हर बारी को ऐसे ही इस्तेमाल करना है और इसे एक दो बार रिवाइंड करके भी देख सकते हैं आप।
सो जब भी मुझे बोलना है कि मैं जाता हूँ तो मैं कैसे बोलूँगा? आई गो। अब मुझे बोलना है कि मैं नहीं जाता हूँ तो मैं क्या बोलूँगा? I don't go. Okay, क्या मैं जाता हूँ तो मैं कैसे बोलूँगा? Do I go. अब देखिए, मैंने आपको एक बार कहा था कि अगर आप वर्ब्स के फॉर्म याद करते हो तो आपको कई हजारों सेंटेंस आप बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ क्या कर रहे हैं, वर्ब फाइव और वर्ब वन के अभी जुमले लेते हैं। ये वर्ब वन है, ये वर्ब फाइव है। तो हमने अभी पढ़ा गो है, इसका क्या हो जाएगा? गोज हो जाएगा। यहाँ पे मैं ले रहा हूँ कम, और ये क्या हो जाएगा? कम्स हो जाएगा। ओके, कम सही है। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ राइट, और यहाँ पे हो जाएगा राइट्स। ओके, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ स्लीप, फिर यहाँ पे स्लीप्स आ जाएगा। ओके, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ रीड, और यहाँ पे आ जाएगा, क्या आ जाएगा? रीड्स। ओके, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ अपलोड, चलो अपलोड भी होता है ना, वीडियो अपलोड वगैरह करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? अपलोड्स। ओके, अब यहाँ पे आप तैयारी कर सकते हो, प्रिपेयर वगैरह लिख सकते हो। अब देखिए आई गो यानी मैं जाता हूँ, सो अब मैं बोलूंगा आई, ये वो गो की जगह अपना यहाँ पे जितने भी वर्ब वन दिख रहे हैं आप ये लगा सकते हो। जैसे आई गो यानी मैं जाता हूँ, तो मैं, मुझे बोलना है कि आई गो, आई कम मैं आता हूँ, आई राइट मैं लिखता हूँ, आई स्लीप मैं सोता हूँ, I read मैं पढ़ता हूँ, I upload मैं अपलोड करता हूँ जो भी वीडियो है। ओके, I don't go मैं नहीं जाता हूँ, I don't come मैं नहीं आता हूँ, I don't write मैं नहीं लिखता हूँ, do I right क्या मैं लिखता हूँ, do I गो क्या मैं जाता हूँ। अब ये आई की जगह आप क्या क्या सब्जेक्ट ले सकते हो, आपको ये पता रहना चाहिए। यहाँ पे आप वी ले सकते हो, यू या वी ले सकते हो, दे ले सकते हो, कहीं एक से ज्यादा नाम ले सकते हो। कि मैं एक से ज्यादा नाम बार बार बोल रहा हूँ, एक बार इस्तेमाल करते हो। ठीक है, समीर एंड प्रेम गो यानी समीर और प्रेम जाते हैं। Sameer and Prem don't go, Sameer और प्रेम नहीं जाते। Do Sameer and Prem go, क्या समीर और प्रेम जाते हैं। इस तरीके से जुमले बनेंगे इसके। ओके, सो आपको क्वेश्चन uh, पूछ सकते हैं interview में कि do you think like India is growing up, like India is developing. So आपको क्या पूछा जा रहा है, do you, do you think, क्या आप सोचते हैं, क्या आप सोचते हैं कि आपको लगता है, दो मायने हो सकते हैं, इंडिया is growing या इंडिया is developing, कि इंडिया आगे बढ़ रहा है या डेवलप हो रहा है। तो आपको बोलना है कि आप इसका जवाब कैसे देंगे, yes I believe, okay I believe बोल सकते हैं, यस I think, इस तरीके से अपना जुमला इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको पता होना ही चाहिए। अब ये थिंक की जगह आप कोई डू you go क्या आप जाते हो, do you come क्या आप आते हो, do you right क्या आप लिखते हो, do you sleep क्या आप पढ़ते हो, सोते हो, do you read क्या आप पढ़ते हो। इस तरीके से आप हजारों जुमले बना सकते हैं। अब एक जुमला हम ले सकते हैं he goes का, और इसका नेगेटिव क्या होने वाला है, आपको फटाक से बोलने आना चाहिए, ही डजंट गो। ओके, फिर क्या होने वाला है, डज ही गो, क्या वो जाता है। तो ही गो यानी वो जाता है, ही कम्स वो आता है, ही राइट्स वो लिखता है, ही स्लीप्स वो सोता है, ही रीड्स वो क्या होता है, पढ़ता है। ओके, ही डजंट गो वो नहीं जाता है। अब इसे हम थोड़ा और हाई लेवल पे पढ़ेंगे, जैसे हाई लेवल यानी डब्ल्यू एच वर्ड्स लगाना है, उतनी हाई लेवल वाली नहीं है। अब हम क्या पढ़ रहे हैं यहाँ पे, या तो डज आएगा या फिर क्या आने वाला है, डू आने वाला है, फिर इसके बाद क्या आने वाला है, सब्जेक्ट आने वाला है, फिर वर्ब वन आने वाला है, और बाद में ऑब्जेक्ट जो भी लगाना है लगा सकते हैं आप। तो अब ये इससे पहले जो है हमें यहाँ पे क्या लगाना है, हमने कल पढ़े थे कि डब्ल्यू एच वर्ड्स। तो क्या आप ऐसा पढ़ते मत बैठ जाइए कि हाँ डब्ल्यू एच वर्ड्स को यानी डब्ल्यू एच वर्ड आना जरूरी है, कुछ भी ले सकते हैं हम यहाँ पे, सिर्फ एक पता रहना चाहिए बोल के हम बोल रहे हैं। तो यहाँ पे आप क्या ले सकते हैं, how, when, where, why, what, और ले सकते हैं आप how much, how many, okay, इस तरीके से ले सकते हैं आप सारे। अब मुझे बोलना है कि वो कहाँ रहता है। अब वो एक एक इंसान है, एक हम बोल रहे हैं ही, तो ही आ गया तो समझ जाना हमेशा इसके साथ क्या आने वाला है, वेयर डज ही आने वाला है, where does he live. Okay, अब मुझे बोलना है कि आप कहाँ रहते हो, तो मुझे आप गलती से भी मैं यहाँ पे डज नहीं लगाऊंगा क्योंकि हमारे पास पता है कि यू के साथ हमेशा डू आता है, तो मैं वेयर do you live बोलूंगा हमेशा। ओके, अब मुझे ये वेयर की जगह मैं कुछ भी बोल सकता हूँ। देखिए how how does he live, वो कैसे रहता है, वेयर डज ही लिव, वो कहाँ रहता है, when does he live, वो कब रहता है, why does he live, वो क्यों रहता है, what does he live, ये तो बनने वाला जुमला है नहीं। Okay, how much does he live, वो कितना रहता है, how many भी नहीं बनने वाला। ओके, सो यहाँ पे बोल सकते हो वेयर do you live, आप कहाँ रहते हो, when do you live, आप कब रहते हो, और why do you live, आप क्यों रहते हो। ओके, और what do you think बोल सकते हैं कि आप क्या सोचते हो, इस तरीके से जुमला है। तो अभी यू की जगह आप क्या क्या लगा सकते हो, ये जोड़ियाँ याद रखना है कि आई, we, you, दे वगैरह। तो एक बार और मैं समराइज कर देता हूँ ताकि आपको ये आप भूलना नहीं है। ओके, क्योंकि हम जब आंसर बुकलेट भी एनालाइज करेंगे तो आपको ये कॉन्सेप्ट आपको मतलब हमेशा साथ देने वाला है। ऐसा नहीं कि आज पढ़े और भूल जाओ और मतलब ये बाद में याद नहीं आने वाला है, मतलब इस्तेमाल नहीं होने वाला, ऐसा नहीं होगा। ये जब जितना भी हम पढ़ रहे हैं हर जगह इस्तेमाल होगा। तो आपको क्या याद रखना है, आई याद रखना है, यू याद रखना है, वी याद रखना है, दे याद रखना है, और कोई भी एक से ज़्यादा नाम याद रखना है, ये आपको याद रखना है। और अगर मुझे इसे पॉजिटिव जुमला बनाना है तो मैं इसके साथ क्या इस्तेमाल करूंगा, we one. और इसे अगर से मुझे नेगेटिव जुमला बनाना है तो मैं इसके साथ क्या इस्तेमाल करूंगा, डोंट, और क्या इस्तेमाल करूंगा, वी प्लस वन। और इसी को मुझे अगर क्वेश्चन मार्क बनाना है तो मैं क्या इस्तेमाल करूंगा, डू, फिर बाद में जो भी सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट यानी जो आई you we बोल रहे हैं, और बाद में क्या लगाना है, वर्ब वन। इतना तो आपको जिंदगी भर याद रहना चाहिए, गलती से भी नहीं भूलना। ओके, फिर यहाँ पे हम लिख रहे हैं ही, शी और कोई एक नाम। अब इसको भी मुझे क्या करना है, पॉजिटिव जुमला बनाना है, तो मैं क्या करूंगा, इसे इसके साथ मैं लगाऊंगा वर्ब फाइव। अगर इसे मुझे इसे नेगेटिव बनाना है तो मैं क्या करूंगा, डजेंट लगा दूंगा और फिर क्या लगाऊंगा मैं, we one. और इसको मुझे अगर क्वेश्चन मार्क बनाना है तो मैं क्या करूंगा, इसे डज लगाऊंगा, फिर सब्जेक्ट यानी जो ही, शी या फिर कोई एक नाम है, और वर्ब वन लगा दूंगा, तो ये हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। ओके, सो ये वाली चीज़ें थी। देखो छोटा सा ये वीडियो था मैंने बनाया हूँ, और देखिए आपको मैं थोड़ा सा हमारा जो पहले का जो स्टार्टिंग हमने जो पेज देखा था वो देख लेते हैं। थोड़ा सा मैं इसे ऊपर ले लेता हूँ जो पहले पेज पर है। अब आपको ये समझ में आने वाला है। ओके, मैं अब बोल सकता हूँ आपको ये बात। तो देखिए, Grand Alliance announces seat sharing deal in Bihar. अब ये ग्रैंड अलायंस क्या है, छोड़ दो, मतलब ये जो बहुत बड़ी गठबंधन होती है उस तरीके का सेंस आ रहा है।
कि ये क्या कर रहे हैं, अनाउंस कर रहे हैं, ऐलान करते हैं सीट शेयरिंग, यानी सीट को ये शेयर करने वाले हैं। डील इन बिहार, जो सीट शेयरिंग की डील होने वाली वो बिहार, वो क्या करते हैं, ऐलान करते हैं। ये हमारी न्यूज़ है। और हम आने वाले वीडियो में क्या देखेंगे, थोड़ा हट के हटके हम कॉन्सेप्ट देखेंगे कि जब ये सारे न्यूज़पेपर को समझना है तो इसमें ऐसे कौन सी चीज़ें हम मतलब याद ही कर ले जो हमें हंड्रेड परसेंट क्या होना न्यूज़पेपर पढ़ते समय इस्तेमाल होने वाली है। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और न्यूज़पेपर आपको अगर द हिंदू का समझना है तो मुझे कमेंट करके बताएं क्या उस पर भी एक वीडियो बनाना चाहिए आप ही के लिए, मतलब आप ही को समझना है। ओके, तो मैं आपके लिए वो ऐसे कॉन्सेप्ट होते हैं, ऐसी चीज़ें होती है जो बार बार न्यूज़ में इस्तेमाल होती है, तो उसे मद्देनज़र रखते हुए, उसे देखते हुए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप मतलब वीडियो की फरमाइश करते हैं तो वीडियो आ जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए, अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।